दोस्तों, एक बार इस तरीके से आप masala maggi बनाकर देखिए, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इसमें मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊँगी जिससे फ्लेवर maggi का एकदम से इन्हेंस हो जाएगा और ये खाने में बहुत टेस्टी लगेगी। तो masala maggi बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक कटा प्याज लिया है, दो tablespoon हमने कटा पत्ता गोभी, एक कटा टमाटर, एक कटा शिमला मिर्च, एक कटा गाजर और अदरक लहसुन का पेस्ट, एक हरी मिर्च और धनिया पत्ता लिया है और 140 ग्राम का maggi का पैकेट लिया है हमने और दो tablespoon हमने फ्रोज़न मटर लिए हैं। तो अब हम गैस की फ्लेम ऑन करेंगे, इसमें तेल ऐड करेंगे। ये देखिए, हाई फ्लेम रखेंगे, एक teaspoon तेल ऐड करेंगे। तेल को गर्म होने देंगे हम अच्छे से। अब हम कटी मिर्च डालेंगे इसमें, अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें मिलाएंगे, इसे अच्छे से पकाएंगे। ये देखिए, गैस की फ्लेम को हम हाई ही रखेंगे जिससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब हम इसमें एक कटा हरा प्याज मिलाएंगे, इसे आधे मिनट तक पकाएंगे। सारी सब्जियां दोस्तों हमें आधे आधे मिनट तक पकानी है। पकाते रहिए, पकाते रहिए। ये देखिए, अब प्याज हल्के लाल हो चुके हैं। अब हम इसमें कटा शिमला मिर्च मिलाएंगे। अब हम इसमें कटा गाजर मिलाएंगे, इसे भी आधा मिनट भुनेंगे। ये देखिए दोस्तों, फ्लेम हाई रहती है ना तो सब्जियों का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। ये देखिए, अब हम इसमें कटा पत्ता गोभी ऐड करेंगे। अब हम इसे भुनेंगे। ये देखिए, अच्छे से भुनेंगे। अब हम इसमें कटा टमाटर डालेंगे। फ्रोज अब हम इसमें फ्रोज़न मटर मिलाएंगे। इसमें हम half teaspoon नमक मिलाएंगे दोस्तों। ये देखिए, इसे अच्छे से भुनेंगे। हल्का टमाटर गल जाना चाहिए। ये देखिए, अब हम इसमें half teaspoon लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इसे थोड़ी देर चलाएंगे। ये देखिए, अच्छे से इसे पकाएंगे। ये देखिए, अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। अब ये सब्जियां पक चुकी हैं, अब पानी ऐड करेंगे हम। तो 400 एम एल हम इसमें पानी डालेंगे और इस पानी को हम उबलने देंगे। अब maggi में हमें दो पैकेट मसाला मिला था, तो एक पैकेट मसाला हम अभी डाल देंगे उबलते हुए पानी में। ये देखिए, एक पैकेट मसाला हमने डाल दिया है। अब हम इसमें maggi डालेंगे।
ये देखिए, अब हम इसे पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम में पकाएँगे। दोस्तों, अगर आप आपने अभी तक मेरा चैनल लाइक, शेयर, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको मेरी अगली रेसिपी की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसको अच्छे से पकाएँगे पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम में। इसे दोस्तों maggi ना तो गाढ़ी होगी ना तो पतली होगी। ये देखिए खिली खिली maggi बनकर तैयार हुई है। अब दोस्तों फ्लेवर इन्हेंस करने का समय आ गया है, तो अब इसमें हम बचा वाला एक पैकेट maggi masala अब हम ऐड करेंगे। इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा इन्हेंस होता है और maggi का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप एक बार इस तरीके से बनाकर देखिए। अब इसमें कटा हरा धनिया पत्ता मिलाएँगे ताज़ा ताज़ा। ये देखिए अब हम चलाएँगे इसे। दोस्तों ये maggi खाने में बहुत टेस्टी है, आप बनाइए, अपने दोस्तों अपने परिवार सबको खिलाइए, आप भी खाइए। ये देखिए एकदम खिली खिली maggi है ना, लाजवाब। ये maggi खाने में बहुत ही टेस्टी है। ये देखिए आ गया ना मुंह में पानी। ताज़ा हरा कटा धनिया पत्ती मिलाएं और इसे सर्व करें। ये देखिए दोस्तों, है ना लाजवाब, फ्लेवर इन्हेंस हुआ ना इसका। ये देखिए।